नमस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी करहा हम्हारे चांट दतेशना न पो अज की इस वीडियो में हम लोग लप्रोशी यानि कासे विमारी की बारे में जानाएंगaste tools नेुगे तो लेपरोसी के बारे में आज हम लोग study करेंगे, आज हम लोग समझेंगे कि क्या होता है, कितनी तरीके के होते हैं, क्या इसके लक्षन होते हैं, क्या कारण होते हैं, किस तरीके से इसे treat किया जाता है, इसका इलाज है या नहीं है, किस तरीके से इससे अपना बचाव कर सकत हमारे समाज में इसके प्रदीक नाइ के नाम पे हैं जिन्हों ने इसका खोज किया था उनका नाम है जीए हैंसें जिन्हों नी इसे कब खोजा था 1973 में जीए हैंसें ने एज किस एज ग्रूप को यह ज्यादा अफेक्ट करता है तो सेकेंड और धर्ड डिकेंड को 20 से 30 साल वाले जो भी एज में हैं 20 से 30 कि मर्म जो हैं हुनको यह ज्यादा एफेक्ट करेगा यह कैसी डीजीज है तो क्रोंड है लंबे समय तक चलेगी इसका इलाज है अगर उनों प्रॉपर मेडिसीन ने तो इसे ठीक कर सकते हैं यह कैसा है क्यूरियवल क्रॉनिक इंफेक्शियस पीजीज ठीक हो सकते हैं इंफेक्शन तो है तभी तो यह पूरा फैल रहा है जयनी कि यह परसन से दूसरे परसन में फैलेगी किस ते डीकली कोंटेक्ट मेरी तो पॉरो रखा कर आakukan पर उस हाओ से घर और जाकर इसने क संझ करते हैं तो यह बीमारी खा लेएक तो विद्हक नहरए मेरे पोड़ी क्या कारण है् to mycobacterium in terre ong yap practice is little नाभव करती है किस तरीके कि अछ अबे civ कर दो दा उसके बहुत दिनों बात लग्षण आएंगे और यह वीमारी प्रेड़ेगी यह वीमारी बढ़ेगी जादतर केस जो है वह इंडिया में नेपाल में मैं अन्मार में कहा हैं तो 80% केस है हमारे भारत में नेपाल में और मैं सबसे पहले हि हम इसकी सब्सक्onse Знаब रहे तो कौन कउन सी लक्षन पे रहने तो नेशनिलिब को डिए तो सबसे परहेयर को Baptist तो सबसे पहले हैं कि सिर्म भॉल रिए तो ईसे यह इसे उसे छोड़ खो मी कई vol मेरा था, प्रॉक मोद्फे चोड़ नेर्फ से संसेशन रहा है कोई से संसेशन नहीं हो रहा है कोई मैंने कि इन प्राइब्लम नेर्फ से यौन रहा है तो हमें आंखों सकती है blyndness भी हो सकता है नहाफन भी हो सकता है कुछ समय बाद अगर इसको ट्रीट ना किया रहा है तो लिए लग्षन है तेग्मुसी किस तरह के जाचे यह हम लोग करवा सकते हैं लग्रोशी को कनफर्ण करने के लिए तो पहला है पॉजीटिव स्कीन इस्मीर टेस्ट दूसरा है नैजर इश्मीर तीसरा है लग्रोमीन टेस्ट इन तीनों टेस्ट के तुरू हम लोग इसके कुछ साइड इफेक्ट से लेकिन यह तीनों दूसरा लेपरोसी को treat करने के लिए अब अगे कुछ point को समझेंगे इसमें कि हमारा है कि क्या बचाओ कर सकते हैं किस तरीके से इस बीमारी से बचाओ कर सकते हैं क्या complications हो सकती है अगर लेपरोसी को treat ना किया गया तो किस तरह की complications हो सकती है आगे चल की तरह की परिशानियों का सामना आपको करना पड़ेगा पहला है यानि कि आपके सरीर में reaction हो सकता है deformities यानि हाथ में हुआ है तो हात जो है अज़त अच्छे से काम नहीं करेगा वह अपंग हो जाएगा पंगता हो सकती है यह कि आप लंगडी हो सकते हैं तो बहुत सा तरह के दिकते हो सकती हैThere I sinking अपके सरीर में ब्लाइंडिनियस आई की प्रॉब्लम हो रही है, आँगों की प्रॉब्लम हो रही है तो अंधपन हो सकता है, अंधपन हो जाएगा दिखे रहा नहीं कोई छीज़, एर डास बाल जढ़ने लगींगी, जिस एर्या में हो रह यह, वहां बाल तो एर डास हो गए, uplust में हमारे सीर का भी बाद ज्रन्ने लगेगा मसल्स वीक होने लगेंगी हमारे جो manspecia है वो कमजोर होने लगेंगी renal damage हमारा जो है kidney भी damage हो सकता है अब है कि इस बीमारे से हम लोग अầपना बचाओ के स्टरी है से कर सकते हैं बिमारे से बचाओ के लिए आपको BCG vaccination करवाना होगा हम लोग जैसा जानते हैं कि लेपरोसी तीन तरह के होते हैं तीन टाइब हैं पहला है ट्यूबर किलोईड दूसरा है लेपरोमेटर्स और तीसरा है बॉर्डर लाइब तो तीन टाइब हैं लेपरोसी के तो ट्यूबर किलोईड लेपरोसी को ट्रीट करने के लिए उससे बचाओ के लिए आप DCG vaccination करना सकते हैं नेक्स्ट है कि stop chain of transmission अब जो ये transmission एक इनसान से दूसरे इनसान को जो फैल रहा है तो उस transmission के chain को आप stop कर दीजिए रोक दीजिए अपना बचाओ कर लिए तो आपसे दूसरे को नहीं फैल लेगा तीसरे अल्डी detection treatment जितना जंदी आप पता लगा रहे हैं कि किसी को लेप्रोसी हो रखा है या पिर किसी को ये बिमारी हो गया ठीक है और जितना जंदी ट्रीटमेंट करेंगे उतना अच्छा है प्रोपर ट्रीटमेंट जितनी दवाईया दी गई है जिस तरह कि ट्रीटमेंट आपको बताई गई है वो पूरा लीजिए यानि कि आधा ले रहे हैं अराम हो गया फिर छोड़ दिया तो फिर से हो जाएगा और दूसरे को भी अफेक्टिव हो जाएगा तो आप प्रोपर कि इसी कुछ एससे कोर्किस वगेना बेच के लोगों को जागरुक करें कि ईस 대해 बीमारी नहीं है कि जिसका बचाओ ने है जिसका इलाज नहीं है अं अपने बचाँ करतें कुछ बही उसको वबस फिल ना करया हिए इसको डिप्रेशन में मत लेकर जाएगे तो एससा हमेडिया के पुर्ण जगुपता ला सकते हैं लोग को आवियार कर सकते हैं सब्सक्राइब प्रतिजादों करिए उनको ट्रेनिंग दीजिये किस तरीके से वो उन लोगों को बचा सकते हैं किस तरीके से वो अपना बचाओ कर सकते हैं तो यह हमारा लाप्रोसी है कुछ स्ट्रोग है जिसके बारे में सभी सुना होगा बहुत ज्यादा बिरते हैं लेकिन ड़ने के हमारी जो है छोगड़ा सा टॉपिक है लाप्रोसी इसके बारे में जो बेसिक जानगारी है जो इंपॉर्टेंट है वो हमने इस वीडियो में डिसकसन कर लिया है अगर आपको इसकी और डीटेल वीडियो चाहिए तो आप कमेंट से कमेंट करें थैंक्यू फो वाचिंग मै नेक्सक्त टॉपिक है एंग्यू थैंक्यू एंग्यू थैंक्यू थैंडाइ